छाऊ किस राज्य का लोक नृत्य है? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है झारखंड। झारखंड राज्य का लोक नृत्य है छाऊ नृत्य। इसके अतिरिक्त उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में भी छाऊ नृत्य को किया जाता है, वहाँ इसकी अलग-अलग प्रकार हैं। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस भाग में पंचायतों का वर्णन है? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है भाग नौ। भारत के संविधान के भाग नौ में पंचायतों का वर्णन है और इसके अंतर्गत जब तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बयानबे में हुआ था तो उसके अंतर्गत पंचायतों को उनतीस विषय प्रदान किए गए थे। कमेंट में लिख के बताइए कि भारतीय संविधान में कुल कितने भाग हैं। अगला क्वेश्चन है, जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है महावीर। महावीर जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर थे। इसके अतिरिक्त वे जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर भी हैं महावीर। वे महात्मा बुद्ध के समकालीन थे। जबकि अगर हम बात करें जैन धर्म के संस्थापक के, तो जैन धर्म के संस्थापक थे ऋषभदेव। अगला क्वेश्चन है, सासाराम बिहार में किसका मकबरा स्थित है? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है शेरशाह सूरी। शेरशाह सूरी का मकबरा स्थित है सासाराम बिहार में। और जबकि बात करें हुमायूं की, तो हुमायूं का मकबरा स्थित है दिल्ली में। शेरशाह सूरी ने कन्नौज बिलग्राम के युद्ध में हुमायूं को हरा दिया था और भारत की सत्ता प्राप्त कर ली थी। शेरशाह सूरी बाबर का सेनापति था। अगला क्वेश्चन है, सौ डिग्री सेल्सियस की केल्विन में माप कितनी होती है? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है तीन सौ तिहत्तर केल्विन। सौ डिग्री सेल्सियस बराबर होता है तीन सौ तिहत्तर केल्विन। अगर हम बात करें जीरो डिग्री सेल्सियस की, तो जीरो डिग्री सेल्सियस बराबर होता है दो सौ तिहत्तर केल्विन। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राजनीति में गांधी जी को सर्वप्रथम महात्मा से संबोधित किसने किया था? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है रविंद्रनाथ टैगोर। गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर ने महात्मा गांधी को सबसे पहले महात्मा के नाम से संबोधित किया। रविंद्रनाथ टैगोर ने एक रचना है उनकी गीतांजलि, जिसके लिए उन्हें उन्नीस सौ तेरह में साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, अत्यधिक शराब के सेवन से किस अंग की खराब होने की संभावना सर्वाधिक होती है? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है यकृत। मानव का जो लिवर होता है यकृत, उसकी सर्वाधिक संभावना होती है शराब के पीने से। ज़्यादा शराब के पीने से मानव शरीर में जो यकृत होता है वहाँ पर अधिक प्रोटीन जमने लग जाता है, जिसके कारण रक्तचाप बढ़ने लगता है और हार्ट अटैक की संभावना भी होती है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी नदी अरब सागर में जल गिराती है? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है नर्मदा नदी। नर्मदा नदी मध्य भारत में प्रवाहित होती है और ये इसका प्रवाहित क्षेत्र है, ये अमरकंटक के बाहर से निकलती है और खंबात की खाड़ी में गिर जाती है। अगला क्वेश्चन है, अयोध्या किस नदी के तट पर स्थित है? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है सरयू नदी। सरयू नदी के तट पर स्थित है अयोध्या, ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, किस नदी के तट पर डल झील स्थित है? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है झेलम नदी। जम्मू कश्मीर में डल झील स्थित है, कश्मीर में, और उसे जो उसका जो स्रोत है, जल का स्रोत है, वो है झेलम नदी, और झेलम नदी से ही वो जल प्राप्त करती है करती है जल झील। अगर हम झेलम नदी की बात करें तो झेलम नदी सिंधु नदी जल तंत्र की प्रमुख नदी है और ये भारत और पाकिस्तान के मध्य सीमा का निर्धारण भी करती है। अगला क्वेश्चन है, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है राजस्थान। राजस्थान राज्य में स्थित है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य भी केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत ही आता है। अगर हम बात कमेंट में लिख के बताएं कि पेंच राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, राज्य का निचला और लोकप्रिय सदन कौन होता है? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है विधानसभा। राज्य का निचला और लोकप्रिय सदन कहा जाता है विधानसभा को। प्रायः राज्यों में एक सदनीय व्यवस्था होती है, यानी कि केवल विधानसभा होती है, लेकिन भारत में सात राज्य ऐसे हैं यहाँ पर द्विसदनीय व्यवस्था है, यानी वहाँ पर विधानसभा भी है और विधान परिषद भी है। जहाँ पर दो सदन होंगे वहाँ पर निचला सदन होगा विधानसभा और जो ऊपर का सदन होगा वो होगा विधान परिषद। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय रक्षा अकादमी कहाँ पर स्थित है? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है खड़कवासला। खड़कवासला एक स्थान है पुणे मुंबई में, वहां पर स्थित है राष्ट्रीय रक्षा अकादमी। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौवन में। इसमें भारत की तीनों सेनाओं को, थल सेना, जल सेना और वायु सेनाओं के प्रशिक्षुओं को प्रशिक्षित किया जाता है यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री जनधन योजना की शुरुआत कब हुई थी? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है अगस्त 2014। अगस्त 2014 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनधन योजना को प्रारंभ किया। इसका मकसद था एक भारत के सामान्य नागरिक को बैंकिंग व्यवस्था से जोड़ना। अगला क्वेश्चन है, भाषा के आधार पर किस राज्य का गठन सर्वप्रथम हुआ था? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है आंध्र प्रदेश। उन्नीस सौ तिरपन में भाषा के आधार पर सर्वप्रथम आंध्र प्रदेश राज्य का गठन हुआ था। ये तेलुगु भाषाई लोगों का राज्य है।
अगला क्वेश्चन है, जिप्सम सर्वाधिक किस राज्य में पाया जाता है? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है राजस्थान। राजस्थान राज्य में कुल उत्पादन का 90% जिप्सम यहीं से प्राप्त किया जाता है राजस्थान में, और जिप्सम का प्रयोग किया जाता है सीमेंट के निर्माण में। अगर हम इसके रासायनिक सूत्र की बात करें जिप्सम के, तो रासायनिक सूत्र है C A S O four two H two O. अगला क्वेश्चन है, भारतीय प्रबंधन संस्थान का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है बेंगलुरु। बेंगलुरु में स्थित है भारतीय प्रबंधन संस्थान का मुख्यालय। इसके अतिरिक्त इसकी अन्य शाखाएं कोलकाता, अहमदाबाद, वाराणसी और नासिक में भी हैं, लेकिन इसका मुख्यालय स्थित है बेंगलुरु में। अगला क्वेश्चन है, वास्को डी गामा का भारत में प्रवेश किस वर्ष हुआ था? यानी वास्को डी गामा भारत कब आया था? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी। चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में पुर्तगाली नागरिक वास्को डी गामा केरल के कालीकट बंदरगाह पर आया था। अगला क्वेश्चन है, बद्रीनाथ धाम किस राष्ट्रीय राजमार्ग पर स्थित है? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है राष्ट्रीय राजमार्ग अट्ठावन यानी एन एच फिफ्टी एट पर स्थित है बद्रीनाथ धाम। बद्रीनाथ धाम स्थित है उत्तराखंड में। और अगर हम बात करें राष्ट्रीय राजमार्ग 58 की, तो ये प्रारंभ होता है नई, नई दिल्ली के गाजियाबाद क्षेत्र से, और गाजियाबाद से लेकर ये तिब्बत सीमा तक, उत्तराखंड में बद्रीनाथ में तिब्बत सीमा तक इसका विस्तार है, और ये उत्तराखंड का सबसे बड़ा राष्ट्रीय राजमार्ग है। अगला क्वेश्चन है, संविधान दिवस कब मनाया जाता है? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है 26 नवंबर। 26 नवंबर को प्रतिवर्ष 2015 से संविधान दिवस मनाया जाता है। भीमराव अंबेडकर की याद में उन्हें संविधान निर्माता कहा जाता है।